अगर आप अंग्रेजी बोलना सीखना चाहते हैं तो आपको क्वेश्चन पूछना भी आना चाहिए कि अंग्रेजी में सवाल कैसे पूछा जाता है और सवाल पूछने का क्या तरीका होता है, क्या उसका फॉर्मूला होता है। तो गाइस डब्ल्यू एस फैमिली के सभी वर्ड्स ऐसे वर्ड्स जो काफी यूजफुल है english speaking में, आज इसका कंप्लीट यूज समझेंगे। तो सो गाइस सबसे पहले समझते हैं हम लोग यूज ऑफ व्हाट एवर या फिर व्हाट सो एवर, दोनों आपका एक ही है। व्हाट एवर बोलिए या फिर व्हाट सो एवर बोलिए, दोनों एक ही है, जिसका हिंदी मतलब होता है जो भी या जो कुछ भी, ऐसे आप समझते हैं। अब समझते हैं एग्जाम्पल, जैसे कि जो भी वो करता है मेरे लिए बहुत अच्छा है, तो सेंटेंस होगा व्हाट एवर ही डज, जो भी वो करता है, it is the best for me, ये मेरे लिए बहुत अच्छा है। इस पर सब बोलते हैं जो भी तुम खरीदोगे मेरे लिए भी खरीदना, तो सेंटेंस होगा व्हाट सो एवर यू बाय या फिर whatever you buy, buy for me, मेरे लिए भी खरीदना। इस पर आप इसका यूज करते हैं गाइस। जो भी पढ़ना चाहते हो पढ़ सकते हो, सेंटेंस होगा whatever you want to read you can. आप चाहें तो यहाँ पर भी रीड का यूज कर सकते हैं, लेकिन जब आप यहाँ पर रीड किए हैं यूज तो फिर दोबारा आप ना भी करें तो मीनिंग आपका कंप्लीट है। That is why you can avoid here. आगे समझते हैं, आगे हैं आपके व्हेन एवर या फिर आप समझ सकते हैं व्हेन सो एवर। व्हेन एवर या फिर व्हेन सो एवर दोनों आपका एक ही है, जिसका हिंदी मतलब होता है जब कभी भी। इस सेंस में आप यूज करते हैं। और समझते हैं इसका क्या एग्जाम्पल होगा। जब कभी भी वो यहाँ आता है मैं बहुत खुश होता हूँ। गाइस मैं बता दूं कि व्हेन एवर और व्हेन सो एवर का यूज टाइम के लिए किया जाता है, समय के लिए किया जाता है। सेंटेंस बनेगा whenever he comes here, जब कभी भी वो यहाँ आता है, आई गेट वेरी हैप्पी, मैं बहुत खुश होता हूँ। जब कभी भी तुम खेलने जाते हो तुम जा सकते हो। इट मीन्स जब भी तुम्हारा टाइम है खेलने जाने का तुम उस समय जा सकते हो। सेंटेंस बनेगा whenever you go to play you can. इस पर हो जाएगा, आप दोबारा गो का यूज ना भी करें तो आपका बेटर है। इस पर से आपका हो जाएगा यू कैन। इसी प्रकार से जब कभी भी तुम बाजार जाओगे तो मेरे लिए कुछ खाने के लिए लाना। सेंटेंस होगा व्हेन सो एवर या फिर whenever you go to market, जब कभी भी तुम बाजार जाओगे, ब्रिंग समथिंग, कुछ मेरे लिए लाना, टू इट खाने के लिए। इस पर हो जाएगा फॉर मी मेरे लिए, मतलब ब्रिंग समथिंग कुछ लाना, टू इट खाने के लिए, फॉर मी मेरे लिए। इस पर से आपका हो जाएगा।
यहाँ पर आपका गागे की आ रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि आप यहाँ पर विल यूज कर ले, when so ever ये आपका कोई दिक्कत नहीं है। व्हेन एवर के बाद आप प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का यूज करते हैं, इस पर आपको ध्यान में रखना है। आगे है आपके वेयर एवर या फिर वेयर सो एवर, जिसका मतलब होता है जहां कहीं भी, और ये यूज किया जाता है किसी प्लेस को जानने के लिए। तो सेंटेंस आप समझते हैं कैसे यूज करेंगे। जहां कहीं भी वो रहता है मुझे सब पता है। सेंटेंस बनेगा वेयर एवर ही लिव्स, जहां कहीं भी वो रहता है, I know everything, मुझे सब पता है। जहां कहीं भी तुम काम करते हो मालिक तुम्हें बहुत पसंद करते हैं। It means sentence आपका बनेगा वेयर एवर you work, जहां कहीं भी तुम काम करते हो, the honour मतलब कि आपका मालिक जो है लाइक्स you a lot, मालिक तुम्हें बहुत पसंद करता है। जहां कहीं भी या फिर जहां भी राहुल पढ़ता है वो कई सारे दोस्त बनाता है। सेंटेंस होगा wherever Rahul studies he makes many friends. Sentence कितना इजी तरीके से बन गया है। इसी प्रकार से आप कई सारे सेंटेंसेस बना सकते हैं। Then you can practice and you have to practice as well guys, because without practice you can never speak. That is why you need to practice every day. आप समझते हैं गाइस। आगे आगे है आपके हाउ एवर या फिर howsoever. It means both are similar, आप दोनों को एक दूसरे जगह पर यूज कर सकते हैं। इसका मतलब होता है हालांकि, हालांकि या फिर चूंकि, ऐसा आप यूज करते हैं चूंकि या हालांकि के सेंस में। देखिए इसका एग्जाम्पल, वो बीमार था हालांकि वो काम करने गया। It means हालांकि या चूंकि इसलिए हम यूज करते हैं कि कोई काम जो हम बोलते हैं उससे अपोजिट आगे काम होता है। जैसे कि वो बीमार था तो उसे रेस्ट की आवश्यकता था, लेकिन उसने रेस्ट नहीं किया, वो काम करने गया। It means उसके अगेंस्ट काम किया, उसके खिलाफ काम किया, समझ सकते मतलब उसका उल्टा काम किया। सीधी सी बात समझ से। एग्जाम्पल देखिए, जैसे ही वॉज इल, वो बीमार था, हाउ एवर हालांकि ही वेंट टू वर्क, वो काम करने गया। इसी बार से मैं बहुत भूखा हूँ हालांकि फ्रिज खाली है। It means मैं भूखा हूँ तो खाना तो रहना चाहिए, फूड तो रहना चाहिए, लेकिन फ्रिज भी खाली है, क्या करूं? इस पर मतलब उसका जस्ट अपोजिट है। तो सेंटेंस होगा आपका I am very hungry however हालांकि the fridge is empty, fridge खाली है। हाउ एवर मीन्स हालांकि या चूंकि। इसी प्रकार से वो अमीर है हालांकि वो खुश नहीं है, मतलब अमीर है तो खुश रहना चाहिए, लेकिन वो खुश नहीं है, मेंटली हो, फिजिकली हो या फिर कैसा भी हो। सेंटेंस होगा ही इज रिच, वो अमीर है, however he is not happy, वो खुश नहीं है। तो सेंटेंस होगा, मैं थका हुआ था, हालाँकि मैं सो नहीं पाया। तो सेंटेंस होगा I was tired however I couldn't sleep sentence आपके बन चुके हैं, इसी प्रकार से आप बना सकते हैं गाइस आगे हैं आपके हु एवर या फिर हु सो एवर जिसका मतलब होता है जो कोई या जो कोई भी। दोनों सेंस में यूज़ करते हैं, जब हम लोग हिंदी बोलते हैं, उस समय हम लोग दोनों तरीके से इसे यूज़ करते हैं। तो सेंटेंस आपका बनेगा, मैं खोज रहा हूँ जो कोई गलती किया है या जिसने गलती किया है। इस पर से भी बोल सकते हैं, जिसने भी गलती किया है, ऐसे भी बोलते हैं। तो सेंटेंस होगा I am finding या फिर I am searching मैं खोज रहा हूँ who ever made a mistake जिस किसी ने गलती किया है। इसी बार से जो कोई भी दुकान जाएगा, कृपया थोड़ा दूध खरीदने का याद रखिए। तो सेंटेंस होगा whoever goes to the shop please remember to buy some milk sentence बन चुके हैं। इसी प्रकार से अगर आपको डाउट्स आ रहा है, आप समझ सकते हैं यहाँ पर आपका हू एवर जो है, यहाँ पर आपका सब्जेक्ट है, यहाँ पर आपका जो हू एवर है, यहाँ पर भी आपका सब्जेक्ट है। इस पर से आप समझ सकते हैं, ये आपका वर्ब है, ये आपका ऑब्जेक्ट है, कॉमा प्लीज़ लगा करके फिर आप remember to buy some milk, आपका इधर क्या है, आपका इंपरेटिव सेंटेंस है इधर। इसी प्रकार से जिस किसी ने भी दरवाज़ा खोला बंद नहीं किया, तो सेंटेंस होगा whoever opened the gate या फिर opened the door didn't close it। Sentence बन गया है। इस प्रकार से आप बना सकते हैं, चाहे तो बीच में आप एक कॉमा लगा सकते हैं गाइस। इस पर से आपको पता भी चलेगा कि सेंटेंस आपके कहाँ खत्म हुए, कहाँ आपके स्टार्ट हुए। तो so don't worry, just you can use it like this. आगे समझते हैं आगे आपके which ever या फिर विच सो एवर, जिसका मतलब होता है जो भी। अब समझते हैं कैसे यूज करें इसका। इसे मैं दो सेब लूँगा जो भी आप चाहते हैं, मैं दो ही सेब लूँगा जो भी आप चाहते हैं। सेंटेंस होगा I will take two apples whichever you want. इसी बार से जो भी मोबाइल तुम्हें पसंद है उसे खरीद लो। तो सेंटेंस होगा which ever mobiles you like, जो भी मोबाइल तुम्हें पसंद है बाय इट, उसे खरीद लो। इसी प्रकार से जो भी लैपटॉप तुम चलाना चाहते हो चला सकते हो। सेंटेंस होगा whichever laptop you want to operate, operate means चलाना, you can तुम चला सकते हो। आप दोबारा ऑपरेट का यूज ना भी करें तो it would be better for you. इस बार से आप समझ सकते हैं गाइस। आगे हैं आपके whomsoever, whomever, both are similar, जिसको भी या जिस किसी ने भी, इस सेंस में आप यूज करते हैं। जिस किसी को भी तुम आमंत्रित करना चाहते हो कर सकते हो। सेंटेंस होगा you can invite whomever you want. देखिए यू कैन इनवाइट किसे, जिस किसी को। यहाँ पर आपका जो हुम एवर है ये आपका ऑब्जेक्ट है। फिर आप साथ यहाँ पर कॉमा लगा सकते हैं या फिर ऐसे भी कोई दिक्कत नहीं है। यू वांट तुम कर सकते हो। कॉमा लगा दे तो आपको पता चलेगा कि सेंटेंस आपके यहाँ पर थोड़ा सा कम कंप्लीट मतलब कि कंप्लीट हुआ और फिर स्टार्ट हो गए। थोड़ा सा आपको ब्रेक लेना है, then you have to speak next. इसी प्रकार से जिसको भी तुम पैसे देना चाहते हो दे सकते हो। सेंटेंस होगा whomever you want to give money you can. जैसे यहाँ पर देखिए थोड़ा सा आपको ब्रेक लेना है, देन आपको सेंटेंस अगला स्टार्ट कर देना है। इसी प्रकार से आप यहाँ भी कर सकते हैं बहुत ही इजी वे में। आगे है आपके गाइस व्हाट, और व्हाट का हिंदी मतलब होता है क्या, जो कि बेसिक ये वर्ड है आपके जो कि आप स्पीकिंग में यूज करते हैं व्हेन यू आस्क समथिंग। आप देखिए क्या है कि जैसे कि तुम क्या सीखना चाहते हो तो what do you want to learn इसे बोलते हैं। तुम क्या पढ़ना चाहते हो, what do you want to read या फिर स्टडी। वे लोग क्या कर रहे हैं, व्हाट आर दे डूइंग। इसी बार से प्रिया क्या बोल रही है, what is Priya speaking. इसी प्रकार से आपके सेंटेंस बन जाएँगे बहुत ही इस वे में। गाइस यहाँ पर समझिए कि आपके जो व्हाट है, ये व्हाट आपके क्या है, डब्ल्यू एच वर्ड है, और जब डब्ल्यू एच वर्ड है ये तो आपके कैसे यूज किया जाएँगे, यूज तभी किया जाएगा जैसे कि आपका डब्ल्यू एच वर्ड हो जाएगा, इसके बाद आपका हेल्पिंग वर्ब का आना तय है। जब इससे हम क्वेश्चन पूछते हैं, क्वेश्चन पूछते हैं तो सेंटेंस में पहचान एक ही है कि क्वेश्चन मार्क भी साथ में लगाया जाता है। हेल्पिंग वर्ब हो जाएगा, इसके बाद कहता है कि आपका सब्जेक्ट आएगा, देन आपका अगर मेन वर्ब होगा तो मेन वर्ब आएगा, फिर आपका कोई ऑब्जेक्ट आएगा, और लास्ट में आप क्वेश्चन मार्क तो लगाना भूलेंगे ही नहीं। इसी प्रकार से आपको हो जाएगा आप क्या कर रहे हो, व्हाट आर यू डूइंग, आप क्या पढ़ रहे हो, व्हाट आर यू रीडिंग या फिर स्टडिंग, तुम क्या करते हो, व्हाट डू यू डू, इसे आप बोलते हैं। तो इस प्रकार से आप सेंटेंस का यूज कर सकते हैं। आगे आपके हैं गाइस हु, हु का मतलब होता है कौन। कौन के लिए आप यूज करते हैं, जैसे कि आप सेंटेंस बोलते हैं तुम कौन हो। जैसे आप, कोई आपको फोन किया आपको नहीं पता तो बोलते हैं कि तुम कौन हो, हु आर यू, इस पर से बोलते हैं। तो कौन अंग्रेजी बोल रहा है, who is speaking English, who is speaking English, कौन अंग्रेजी बोल रहा है। किसने यह सड़क बनाया, हु बिल्ट दिस रोड। तो ये सेंटेंस कैसे बन रहा है, हु बिल्ट दिस रोड, यह रोड किसने बनाया, यह सड़क बनाया। कौन रूम के अंदर है, who is inside of the room, who is कौन है inside of the room, room के अंदर। इसी प्रकार से आप यूज करते हैं। आगे है आपके व्हेन, और व्हेन का मतलब होता है कब। इसका यूज करते हैं हम टाइम जानने के लिए कि किस समय की बातें करते हैं। तो जैसे कि तुम कब स्कूल जाते हो, तो टाइम पूछते हैं कि तुम कब स्कूल जाते हो, तो when do you go to school, तुम स्कूल कब जाते हो। वो कब बाजार जाएगा, when will he go to market, वो कब बाजार जाएगा, when will he go to market. अभी बात क्या आपका व्हेन है या आपका डब्ल्यू एच वर्ड है, हेल्पिंग।
वर्ब आपका डू और विल है, यू ही आपका सब्जेक्ट है, गो आपका मेन वर्ब है, स्कूल मार्केट आपका ऑब्जेक्ट, इस तरीके से आप समझ सकते हैं। वे लोग कब क्रिकेट खेलेंगे? When will they play cricket, when will they play cricket, वे लोग कब क्रिकेट खेलेंगे। रिया कब सोती है? When does Priya sleep, when does Priya sleep, when does Riya sleep, when does Muskan sleep. इस पर से आप यहाँ पर सब्जेक्ट को चेंज भी कर सकते हैं। तो सेंटेंस आपको समझना है कि सेंटेंस एक तरीका आपको मिला है, इससे आप कई से सेंटेंसेस में यूज कर सकते हैं इसी तरीके को, और सेंटेंस आप बना सकते हैं गाइस। आगे है आपके पास वेयर, और वेयर का मतलब होता है कहाँ, जो बताता है आपका प्लेस। एग्जाम्पल देखिए इससे कि वो कहाँ रोज जाता है, वेयर डज ही गो। अब यहाँ पर आपका रोज आ रहा है तो रोज के लिए आप चाहें तो डेली का यूज कर सकते हैं। पहले आप यूज करेंगे डेली का और लास्ट में आप यूज करेंगे क्वेश्चन मार्क। इसी बार से तुम लोग कहाँ गए थे, वेयर डिड यू गो। इससे बार से रवि कहाँ काम करता है, where does Ravi work. Pallavi कहाँ रहती है, where does Pallavi live. Sentence आपके इसी प्रकार से बनाए जाएंगे। सेंटेंस बनाने के लिए समझ लीजिए कैसे सेंटेंस बनाया जा रहा है। Then after you can use it in your speaking English. Whenever you speak English just use it because it is the best way to ask questions. आगे समझते हैं गाइस। आगे हैं आपके पास विच, और विच का मतलब होता है कौन सा या कौन सी, दोनों के लिए यूज करते हैं आप। जैसे कि आपको हो जाएगा तुम कौन सी कलम से लिख रहे थे, सेंटेंस होगा कि with which pen were you writing. With आपको लगाना होगा, विद विच पेन मतलब कि किस कलम से वर यू राइटिंग तुम लिख रहे थे। इस बार से रवि कौन सा कार खरीदना चाहता है, सेंटेंस होगा which car does Ravi want to buy. Which car मतलब कि कौन सा car, does Ravi want to buy, Ravi खरीदना चाहता है। इसी प्रकार से कौन सी रंग तुम्हें पसंद है, सेंटेंस होगा which colour do you like. Which colour do you like, कौन सी कलर तुम्हें पसंद है। इसी प्रकार से आप चाहें तो यहाँ पर व्हाट का भी यूज कर सकते हैं गाइस। व्हाट और विच में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, जो आपको समझना होगा कि what versus which के वीडियो लेक्चर में, इसमें आप सारी चीजें कंप्लीटली समझ सकते हैं कि इन दोनों के बीच क्या डिफरेंस होते हैं। अब समझते हैं गाइस, आपके आगे हैं हुज। हुज मीन्स होता है किसका, किसका के लिए यूज करते हैं, जैसे कि यह तुम किसका किताब लिया, तो सेंटेंस होगा whose book did you take. Whose book किसका किताब डिड यू टेक तुमने लिया। इससे बार से यह पेन किसका है, whose pen is it. Whose pen किसका पेन इज इट यह है। इससे बार से यह घर किसका है, whose house is it. Whose house is it, यह घर किसका है। इसी प्रकार से आप बोलते हैं। आगे है आपके पास हाउ। हाउ बताता है आपका वे।
मतलब कि अगर आप कोई काम करते हैं तो वो आप किस तरीके से करते हैं, वे को पता करने के लिए आप हाउ का यूज करते हैं। जैसे कि आप बोल रहे सेंटेंस में तुम कैसे अंग्रेजी के अभ्यास करते हो, इट मीन्स तुम वे जानना चाहते हैं आप कि आखिर कैसे प्रैक्टिस करते हैं, अभ्यास कैसे करते हैं। How do you practice, तुम कैसे प्रैक्टिस करते हो english अंग्रेजी की। इसी प्रकार से रवि कैसे बाजार गया, how did Ravi, Rahul, Aman, Suman, कुछ भी आप यहाँ पर बोल सकते हैं। How did Rahul go to market, how did Aman go to market. यहाँ पर आप ऑब्जेक्ट को भी चेंज कर सकते हैं, सब्जेक्ट को भी चेंज कर सकते हैं, वर्ब को भी चेंज कर सकते हैं। पहले आप एक ही सेंटेंस में सब्जेक्ट को चेंज करके कम से कम आप पांच से सात सेंटेंस बनाइए, फिर आप ऑब्जेक्ट को चेंज कर दे से, फिर आप ऑब्जेक्ट को चेंज करके पांच से सात सेंटेंस बनाइए, फिर आप वर्ब को चेंज करके आप दस सेंटेंस बनाइए। ऐसे ही आपके एक ही तरीके से कई सारे सेंटेंसेस बन जाएंगे। थोड़ी सी दिमाग लगाना होगा, then after you can use it very easily. समझते हैं कि अमन कैसे पत्र लिखा, how did Aman write a letter. इसी प्रकार से आप सेंटेंस बनाते हैं। आगे है आपके पास वाई, वाई मतलब होता है क्यों, जैसे तुम क्यों वहां जाना चाहते हो, why do you want to go there, why do you want to go there, तुम वहां क्यों जाना चाहते हो। रवि क्यों मेरे साथ रहने की कोशिश कर रहा है, सेंटेंस होगा why is Ravi trying to live with me, why is Ravi trying to live with me, Ravi क्यों मेरे साथ रहने की कोशिश कर रहा है। इस बार से वे लोग क्यों यहाँ आ रहे हैं, सेंटेंस होगा why are they coming here, why are they coming here, वे लोग क्यों यहाँ आ रहे हैं। इस बार से आगे हो जाएंगे आपके हुम, हुम मतलब हो जाएगा किसे या फिर किसको। सेंटेंस बनेंगे आपके तुम किसको ढूंढ रहे हो, whom are you looking for. इस वजह से वह कल किससे मिला, होम डिड, देखिए वह है और यहाँ पर यू है तो यू आपका यहाँ पर हटेगा, यहाँ पर आ जाएगा he. Whom did he meet yesterday, yesterday का मतलब हो गया आपका कल बीता हुआ कल। प्रिया किससे प्यार करती है, हुम डज प्रिया लव। इस पर से आपको हो जाएगा सेंटेंस। रवि ने किसे पीटा, होम डिड रवि बीट, और ये बीट आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यहाँ पर है guys. So guys thanks for watching, that's all for today. आज की वीडियो में।